स्टुडेंट अब इस चाप्टिल का हम लास्ट जो है टॉपिक पर इने वाले हैं वो टॉपिक है अलजेब्रा और रियल फॉंक्शन के अलजेब्रा क्या होती है यानि उनका एडिशन, सब्ट्रेक्शन, मुल्टिप्लिकिशन और डिविजिन किस सरा से होता है स्टुडेंट भी हैज सिंपल टॉपिक है है फर्स्ट अफॉल मैं आपको बताऊँगा एडिशन, एडिशन कैसी करें अगर आपको दो फंक्शन दो से जादा भी हो सकते हैं तो फो दो फंक्शन आपको f और g इन दोनों को आपको एड़ करना है तो सिंपली आप क्या करेंगे दोनों को जंदली डारेक्ट आड़ आप करती है एक्साम्पल कितरू बता देता हूँ से देर आ टू फंक्शन fx is equal to x square plus 1 और gx यहाँ पे क्या दे रखा है square root of x minus 1 तो f plus g यानि दोनों फंक्शन को जाब आप add करके लिखेंगे अब उसी तरह आप क्या कर सकते हैं subtraction को subtraction में भी similarly दो फंक्शन को अगर आप subtract कराना हो तो इसी तरह function को subtract कराएंगे इस case में same f और g मैं इसी तरह लेता हूँ तो यहाँ पर क्या हो जाएगा f minus g x तो क्या लिखेंगे इसे x square minus 1 x square plus 1 आपका fx और minus under root x minus multiplication और division भी हमारा same to same इसी format में होगा multiplication अगर आपको करानी है दो function fx और gx की तो क्या कराएंगे दोनों function को direct multiply कराएंगे again same function x square plus 1 multiplied it by under root x minus 1 यह आपका दोनों का आगया है f g x but अगर आप multiply किसी constant k से करा रहे है तो उस case में क्या होगा एक single function को किसी constant से कराते है तो उसके आगे हम वही constant लगाएंगे for example अगर आपको यहां पर fx यहां पर given है again x square this is fx आपका given है x square plus 1 और आपको मैं 3f x आपको बताना है 3fx तो क्या हो जाएगा 3 into x square plus यही फंक्शन के आगे वही constant आप लगा दीजे पही आजाएगा या minus 10 gx आपको बताना है तो function gx के आगे minus 10 लगा दीजे यही आपका जो constants की साथ हो जाएगा अब quotient of the real function यानि उनकी division किस तरह से होगी तो division के लिए c इस case में हम क्या करते हैं division के लिए division के case में हम दोनु फंक्शन को directly divide करा देते हैं भस ध्यान यह रखना है कि denominator में जो function है यह जी आपका यह 0 नहीं होना चाहिए for all value of x belongs to the real number है यह हर real number के लिए ऐसे real number रखने denominator में 0 ना हो यहां पर अगर आप करेंगे तो simply है क्या हो जाएगा x square plus 1 upon में under root x minus 1 अगर मैं क्या f by g x आपको बताना है इस तरह से इसके लिए हम एक example देखते है example देखे example is that fx is equal to x square plus 1 and gx is equal to 3 multiplied by x minus 1 be the true real function find f plus gx f minus gx fgx fygx यह आपको बताना है simple instrument यहां पर first of all अगर मैं बात करूँ यहां पर f plus gx की उसके लिए आप क्या करेंगे दोनो fx को add करा देंगे gx के साथ कितना हो जाएगा x square plus 1 plus 3x अगर आप simplify यहां पर जितना हो सकता है वो करेंगे this will be the x square plus 3x and minus 3 plus 1 is minus 3 यह आपका क्या गया f plus gx की value आदे अब अगर आप f minus gx निकालना चाहते तो f minus gx के लिए पहले आप fx को लिखे x square plus 1 उसके बाद minus आपके अगर आदे gx यह नहीं की this solve करेंगे इसे x square plus 1 minus 3 लिके देल multiply minus 3x plus 3 this will be x square minus 3x plus 4 अब अगर आपको f g आपको निकालना चाहते नहीं f gx तो इसमें first fx x square plus 1 multiplied it by 3 into x minus 1 यानि की g इसे भी आप solve कीजिए x square plus 1 3 के अंदर multiply करादेंगे 3x minus 3 again आप यहाँ पर multiply कराएंगे first of all x square की यहाँ दोनों टर्म में तो कितना आजाएगा 3x is cube minus 3x square फिर 1 की आप कराएंगे दोनों जगा plus कर 3x minus 3 and this will comes out to be the f g x और अगर आपको यहाँ पर divide करना नहीं याई f by g quotient की टेब में आपे लिखनी है तो f आप करके x square plus 1 upon me 3x minus 1 अब आप चाहें तो यहाँ पर division करके भी लिख सकते हैं division करके लिए पे same आपका procedure होगा या इत्म में रिच हो से student यह हमारा example था based on the algebra of the real function अब हम इस पर based exercise करेंगे तो सीधा exercise है तो आपकाड़ करेंगे अपकाड़ थे लिख से प्राव में भी जापकाड़ की अच्छिए याज़गे दिख साथ प्राव में आपकाड़ का सब्सक्वाब देख से लिख से लिए से लिए यागने हैं